Hello friends, welcome back to my channel. चाहे इंडिया हो, अमेरिका हो, जापान हो, चाइना हो या फिर इटली हो, मगर ये हम जो सॉस खाते हैं यानी कि tomato ketchup, इसके बिना हमारा हर एक स्नैक अधूरा है। हम हर एक स्नैक के साथ मार्केट वाले केचप का इस्तेमाल करते हैं चटकारे लेते हुए, बट हमें पता नहीं होता है कि उसमें कितने सारे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जो हमारी सेहत के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ हेल्दी वाली tomato ketchup की रेसिपी शेयर करूँ, ताकि हम जब भी जितना चाहें उतना केचप जिस चीज़ में डालकर खाना है हमें खा सकते हैं। आप खुद ही देख सकते हैं हमारे होममेड केचप की जो कंसिस्टेंसी और कलर है वो मार्केट वाले केचप के जितना ही परफेक्ट एकदम आया है और इसका टेस्ट तो लाजवाब है ही। तो चलिए अब हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे Beetroot का भी इस्तेमाल किया है क्योंकि हमारा जो केचप का कलर है वो Beetroot से एक्स्ट्रा डार्क हो जाएगा। और बाकी के सभी इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमें एकदम फ्रेश वाले टमाटर का इस्तेमाल करना है। मैंने यहाँ दो किलो टमाटर का इस्तेमाल किया है और उसे रफली हमें चॉप कर लेना है। अब हम इन सारे Tomatoes को एक नॉनस्टिक पैन या फिर स्टील के बड़े से पतीले में लेंगे। हम एल्यूमिनियम के पतीले में इस सॉस को नहीं बनाएंगे क्योंकि एल्यूमिनियम के पतीले में जो है टमाटर खट्टे होने से वो रिएक्शन हो जाता है। तो सभी चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे। हम चीनी और vinegar जो है वो बाद में डालेंगे, बाकी की सभी चीज़ें हम टमाटर को पकाते समय ही इसमें डाल देंगे। अब हम इसे ढककर कम से कम पंद्रह मिनट के लिए पकने देंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। आप यहाँ पर फ्रेश वाली जो रेड चिलीज़ होती हैं उनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर ड्राई चिलीज़ का भी, या फिर आप Red Chilli powder का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ फ्रेश वाली Red Chilli का इस्तेमाल किया है क्योंकि ये बहुत तीखी है तो मैंने सिर्फ दो ही चिलीज़ का इस्तेमाल किया है। ये देखिए अब हमारे टमाटर जो हैं वो हल्के से पक रहे हैं। अब हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए पका लेंगे और अच्छे से ठंडा होने तक इसे ऐसे ही रख देंगे। आप अगर लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं उसे। तो ये देखिए हमारा जो टमाटर और सारे मसाले का मिक्सचर है वो ठंडा हो चुका है अच्छे से। अब हम इन टमाटर को मिक्सी में अच्छे से फाइनली एकदम ग्राइंड कर लेंगे ताकि हमें एकदम फाइन प्यूरी मिल जाए टमाटर और सारे मसालों की। ये देखिए इस तरह से।
अब हम इन्हें अच्छे से छान लेंगे। आपके पास जितनी बारीक यानी कि जितनी हो सके उतनी बारीक वाली जो स्ट्रेनर है उससे आप इसे छान लें। मेरे पास इस तरह की स्ट्रेनर है तो मैं इसी से यहाँ पे छान ले लूँगी। जितनी बारीक छलनी से हम इसे छानेंगे ना, हमारा जो tomato ketchup है उतना ही फाइन उसका टेक्सचर होगा। तो अब हम इसी तरह से सारे टोमेटोज़ को है ग्राइंड कर लेंगे और अच्छे से छान लेंगे। ये जो बाकी का बचा हुआ सीड्स और छिलका होता है, उसे हमें डिस्कार्ड करना है। तो अब मैं इसी तरह से सारे टोमेटोज़ को प्यूरी कर लेती हूँ। Beetroot डालने से ना हमारे टोमेटोज़ का जो कलर है वो एक्स्ट्रा डार्क हो जाएगा इस तरह से। ये देखिए, हमारी जो प्यूरी है वो कितनी फाइन दिख रही है। तो बस अब हम इन, इस प्यूरी को कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। साथ ही में इसमें चीनी और vinegar भी हमें डालना है। और ये जो नीचे पैन में टोमेटो का जूस बचा है, हम इसका भी इस्तेमाल आगे करेंगे वीडियो में। आप लास्ट तक वीडियो पर बने रहिए। ये देखिए जो पैन में बचा हुआ टोमेटो का जूस था, उसे मैंने छान लिया है अच्छे से और एक अलग बाउल में रख लिया है। तो अब हम ये सारी प्यूरी एक पैन में लेंगे। इसी में अब हम चीनी और vinegar डाल, नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे कुक होने के लिए रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए। बीच बीच में हमें इसे कंटिन्यूसली हिलाना है ताकि ये नीचे तले से लगे ना। ये जो होममेड tomato ketchup की रेसिपी है वो थोड़ी सी टाइम टेकिंग है, बट अगर हमें कुछ हेल्दी खाना हो तो टाइम तो देना पड़ेगा ना। तो हम इसे एक साथ ढेर सारा बनाकर फ्रिज में एक से दो महीने तक रख कर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसे गैस पर रख दिया है पकने के लिए और इसका कलर जो है वो अभी से ही एकदम लाल दिखना स्टार्ट हो गया है। तो बस हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है बीच बीच में और कुक होने देना है। आपको मेरी रेसिपीज़, वीडियोस कैसे लगते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। तो बस ऐसे ही हम इस tomato ketchup को जो है वो पका लेंगे। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो गाढ़ी होना स्टार्ट हो चुकी है। वाह, देखिए कलर, लुक, इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट दिख रहा है ना। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो हमने ये जो बचा लिया था टोमेटो जूस, उसी में हम थोड़ा सा यानी कि वन टेबल स्पून कॉर्नस्टार्च डालेंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्योंकि हमें ketchup में जो है वो एक्स्ट्रा जो थिकनेस होती है वो इस तरह से स्टार्च मिलाने के बाद ही आएगी।
हमारे जो ketchup को एक बॉडी जो है वो कॉर्नस्टार्च से मिल जाएगी। तो बस हमें ज़्यादा कॉर्नस्टार्च का इस्तेमाल नहीं करना है, बस एक टेबलस्पून काफ़ी है दो किलो टमाटर के सॉस को बनाने के लिए, यानी कि ketchup को बनाने के लिए। तो बस हम इसे दो से तीन मिनट और पका लेंगे और हमारा tomato ketchup जो है वो रेडी है। ये देखिए अब हमारा जो ketchup है वो बन चुका है। अब हम इसे फ्लेम से निकाल लेते हैं। ये देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया दिख रहा है। बस आप इस ketchup को बनाते समय थोड़ी सी चीज़ों का ध्यान रखिएगा। हाथों से ज़्यादा हैंडल मत कीजिएगा Tomatoes को। और जो हमने इसमें vinegar डाला है वो फ्रेश होना चाहिए, ताकि ये जो हमारा होममेड सॉस है वो ज़्यादा दिनों तक अच्छे से चले, ख़राब ना हो जल्दी से, क्योंकि हमने इसमें कोई प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं किया है। इसी वजह से हम इसे ज़्यादा हाथों से हैंडल नहीं करेंगे, यानी कि डायरेक्ट हाथ से टच नहीं करेंगे। जितना हो सके उतना स्पून से ही हमें इसे हैंडल करना है। तो बस अब हम इस सॉस को ठंडा होते ही सर्व कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक बाउल में निकाल लिया है थोड़ा सा। आप इसे पकोड़े के साथ, पिज़्ज़ा में, पास्ता में, सैंडविचेज़ में, आपकी मर्ज़ी, आप जिस चीज़ में इसे डालकर खाना चाहें आप खा सकते हैं। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप जिस भी कंटेनर में ये सॉस को स्टोर कर रहे हैं वो कंटेनर अच्छे से साफ़ कर कर लें, ताकि सॉस जो है वो जल्दी से ख़राब ना हो। तो बस आप भी ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ अलग-अलग ट्राई कीजिए और आपके एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। अब आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं at homecookfoodie seven eight six पर। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।